बिहार के महागट बंधन में खट पर शुरू हो गई है हाला कि बिहार के लोगों को इस पर कोई आस्चरियन नहीं हो रहा जेरियू नेता और बिहार के सीम नितिश कुमार का अतीत देख कर पहले से ही याशंका बनी हुई है नितिश कुमार कब पाला बदर ले कहा नहीं जा सकता महागट बंधन के साथ उनका जाना ही बेमेल है इसकी वज़़ भी है वज़़ है जिस आरजेडी के विरोध के बूते नितिश कुमार बिहार के सत्ता पर काबीज हुए थे आज वे उसी विरोधी पार्टी की अगवाई वाले महागट बंधन के नेता है नितिश कुमार अगर 18 साल से लगातार बिहार के सियेम बने हुए है तो इसके पीछे दो प्रमुक कारण है पहला यह कि समता पार्टी और बाद में जेडी उ बनने की कहानी का आधार ही आरजेडी का विरोध रहा है लालू राज को जंगल राज बता कर ही नितिश ने लालू राबडी राज को उखाड फेकने में काम्याबी हासिल की थी दूसरा नितिश कुमार का जातिय आधार लवकुष समिकरन वाले वोटर रहे है इसमें सरवाधिक संख्या कुष यानि कुष्वाहा वोटरों की रही है जेडी उसे उपेंद्र कुष्वाहा के अलग होने और समराट चौदरी की बीजेबी का प्रदेश अधिक्ष बनने के बाद नितिश के वोटरों की संख्या अब सिर्फ स्वजातिय लग यानि कुर्मी वोटों तक ही सिमट कर रहे गई है भाचपा ने नितिश के वोट कातने का बंदोवस्त कर दिया है आरजेडी शाषन का आतंक जेल चुके जो वोटर बीजेबी और जेडियू के साथ आये थे वे भी नितिश के आरजेडी के साथ जाने पर बित्के हुए है नितिश कुमार का लंबा राजनीतिक जीवन रहा है ऐसा नहीं है कि वे राजनीतिके नौ सीखिये खिलारी है उन्हें महागटबंधन के साथ जाने के बाद अब इस बात का अंदाजा लग गया है कि उनसे चूप तो हुई ही है शायद यही वजह है कि G20 की बैठक के दोरान राश्ट्र पती की ओर से आयोजित भोज कारेकर में नितिश कुमार ने शामिल होने का फैसला लिया बोज कारेकर में पीम नरेंद्र मोदी और नितिश कुमार की जैसी तस्वीर सामने आई उसे देखकर किसी को भी सहज भरोसा हो जाएगा कि जेडियू और बीजेपी में भीतरी स्तर पर कोई खिचडी पकर रही है नितिश कुमार की और से ऐसी तस्वीर या भोज में शामिल होने के बारे में कोई टिपनी सामने नहीं आई